Hey everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में हम आर्मपिट की वैक्सिंग और fullhand waxing करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने हैंड की वैक्सिंग की है, आर्मपिट की वैक्सिंग लास्ट में करेंगे। उसका रीज़न मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, हैंड के ऊपरी साइड से हमने वैक्सिंग की शुरुआत की है, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। और हमने नीचे से ऊपर की साइड में वैक्सिंग की एप्लीकेशन की है, क्योंकि इनके जो हेयर्स है वो नीचे की साइड नीचे की साइड से लेके ऊपर की साइड में गए हुए हैं इनके हेयर्स। और उसके बाद में स्ट्रिप को अच्छे से ज़ोर से चिपका लिया है और उसके बाद ज़ोर से पुल कर देना है उसकी उल्टी दिशा में, जैसे हमने वैक्सिंग की एप्लीकेशन की थी तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपको वैक्सिंग की स्ट्रिप को पुल करना है। तो जब भी आप वैक्सिंग की एप्लीकेशन करते हो तो एकदम नीट एंड क्लीन सेक्शन निकाल के आपको करना है और एकदम अच्छे से वैक्सिंग की एप्लीकेशन करनी है, कहीं भी छूटना नहीं चाहिए बीच में, नहीं तो आपके हेयर्स जो है वो छूट सकते हैं और आपको ढूंढ ढूंढ के डबल डबल काम करना पड़ेगा, वैक्सिंग करनी पड़ेगी। तो इससे अच्छा यही है कि आप लोग वैक्सिंग की एप्लीकेशन एकदम अच्छे से करें, एकदम लाइन वाइज करें, ताकि आप लोग को गाइडलाइन मिल जाए कि आप लोग ने कहाँ से वैक्सिंग करना स्टार्ट किया था, कहाँ तक हो चुका है और वापस से कहाँ पे करना है। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा टैनिंग निकली है इनके हैंड से।
इधर नज़दीक से ले।
और उसके बाद में अब हमने हैंड के ऊपरी साइड में किया है। यहाँ पे थोड़ी सी मोटी लेयर लगाएंगे हम, क्योंकि यहाँ पे हेयर जो है वो मोटे मोटे हैं।
थोड़ा सा ऊपर करो थोड़ा
और जब भी आप स्ट्रिप चिपकाते हो तो अच्छे से चिपकाना है, ज़ोर से दबा के, और जब खींचते हो तो उसे ज़ोर से अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है। स्लो बिल्कुल भी नहीं पुल करना है, नहीं तो इससे क्लाइंट को बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है और या तो हो सकता है आपके हेयर जो है वो बीच में से टूट सकते हैं, जड़ से नहीं निकलेंगे, बीच से टूट के निकलेंगे। तो आपको वापस से वैक्सिंग की एप्लीकेशन करनी पड़ेगी, वापस से वैक्स करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा यही है कि आप लोग जब भी पुल करते हो स्ट्रिप को तो ध्यान में रहे, आपको झटके में खींचना है। तो देख सकते हैं कितना आसान तरीके से वैक्सिंग हो जा रही है। वैक्सिंग करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है, आप इजीली आप घर पे अपने कर सकते हो। तो गाइस मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, armpit waxing, armpit shaving, hand waxing. मैंने खुद की अपनी hand waxing की है। तो अगर आप लोग खुद का वैक्स करना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी वो खुद की वीडियो देख लेना। वो मैंने जो अपने खुद के हैंड पे वैक्सिंग की है, मैंने अपने पैरों के भी खुद से वैक्सिंग की है, तो उससे भी ज़रूर चेकआउट करना। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी या फिर एंड स्क्रीन में लगा दूंगी। वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीन पे वो शो होने लगेगी, आप वहाँ से ज़रूर चेकआउट करना। मैंने उसमें स्टेप बाय स्टेप बताया है कि आप खुद के हैंड पे या फिर अपने खुद के पैरों पे कैसे वैक्सिंग कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से।
सा।
तो अब हमें हाथों के जो नीचे का पार्ट होता है वहाँ की वैक्सिंग करने के लिए या तो आप हाथ को ऊपर खड़ा करा सकते हैं या फिर अगर क्लाइंट हेल्दी है उनका हाथ दर्द होने लगता है, अगर थोड़ा सा भी हाथ ऊपर होता है तो आपको ऐसे हाथ को फैला लेना है। देन उसके बाद में आपको वैक्सिंग की एप्लीकेशन करनी है। अगर आपकी क्लाइंट हेल्दी है तो आपको स्किन को ज़ोर से स्ट्रेच करके ही स्ट्रिप को खींचना है, नहीं तो इससे क्लाइंट को पेन हो सकता है और या फिर स्ट्रिप अच्छे से नहीं निकलेगी। देखिए मैंने कैसे पीछे से स्ट्रेच किया है और स्किन को खींचा हुआ है, तभी हमने इसको वैक्सिंग की स्ट्रिप को खींच रहे हैं। बिना स्ट्रेच किए आपको नहीं खींचना है। तो देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से हो चुका है वैक्स। अब हमने हाथ के पंजों पे किया है। तो यहाँ पे जब भी आप वैक्सिंग की एप्लीकेशन करते हैं तो ध्यान रखें कि यहाँ पे थोड़ी सी मोटी लेयर लगानी है आपको वैक्सिंग की, क्योंकि यहाँ के जो हेयर्स होते हैं वहाँ ये बहुत ज़्यादा कड़क होते हैं, जल्दी नहीं निकलते हैं। तो यहाँ पे कंजूसी नहीं करनी है, थोड़ी भी वैक्सिंग की एप्लीकेशन अच्छे से करनी है और बहुत ज़ोर से इसे चिपकाना पड़ता है और नीचे से जो हाथ है उसे पकड़ के ही खींचना है, नहीं तो हाथ भी खिंचा सकता है।
ऐसे उंगली उधरी रख नहीं तो छटक जाएगा हाथ से।
तो आपको नीचे से हैंड को पकड़ के फिर स्ट्रिप को खींचना है, क्लाइंट के हैंड को पकड़ के खींचना है, जिसे मैं पकड़ के खींच रही हूँ हैंड को। तो देखिए लगभग पूरी हो चुकी है hand waxing, इनकी एक हैंड की हो चुकी है। अब हम दूसरे हैंड की वैक्सिंग करेंगे। तो वह सेम प्रोसेस है, आपको वही सेम प्रोसेस आपको वही कंटिन्यू करना है जो मैंने आपको आगे बताया था।
गर्म रहेगा तो बताना। ठंडी में उतनी गर्म नहीं लगती।
तो अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कोई क्लाइंट आता है और कहता है कि हमें फुल hand waxing करनी है, तो फुल हैंड का मतलब होता है आर्म पीट की भी वैक्सिंग करनी होती है फुल हैंड में।
गर्मी में खटका बैठता है। हाँ गाँव में भी ठंडी रहती तो निकालते तो ऐसा ना होते।
तो फुल हैंड में जब भी वैक्सिंग करनी हो तो आपको ध्यान में रहे कि हमेशा आप पहले हैंड की वैक्सिंग करें, उसके बाद आर्म पीट की वैक्सिंग करें, क्योंकि जो वैक्स होती है वो मीठी होती है, शक्कर की बनी हुई होती है। तो उससे क्या होता है कि चिप चिप होने लगता है आर्म पीट में और क्लाइंट ना थोड़ा परेशान हो जाता है चिप चिप की वजह से। आप कितना भी अच्छे से क्लीन कर लो, क्लाइंट को थोड़ा बहुत स्वेटिंग होगी तो वो चिप चिप बहुत ज़्यादा करने लगेगा। तो आपको आपको पहले हैंड की वैक्सिंग करनी है और हैंड की वैक्सिंग करने के बाद हैंड को अच्छे से क्लीन करना है वेट टिश्यू से, देन उसके बाद में आर्मपिट की वैक्सिंग करें, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं हो पाए होएगी कस्टमर को।
कैमरा एंगल लेते रहो ठीक है।
तो देखिए अभी ऊपर का हो चुका है।
हम्म।
और सेक्शन को आपको ध्यान से देखते हुए करना है, कोई भी पार्ट जो है हैंड का छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो अगर आप लोग कोई भी पार्ट छोड़ देते हो तो कस्टमर घर पे जाता है और उसे दिखता है हेयर्स जो है वो छूट चुके हैं, तो यही कहेगा कि आपको वैक्सिंग करने नहीं आती है।
सीधे सीधे।
तो जब भी वैक्स करते हैं तो आपको नीट एंड क्लीन करना है। ऐसा नहीं है कि एक बाल कौन देखता है, एक बाल से क्या होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप काम कर रहे हो तो आप एकदम परफेक्ट काम कीजिए, कोई भी हेयर्स नहीं छूटने चाहिए या कोई भी कमी नहीं निकालना चाहिए कस्टमर, ताकि कस्टमर घर पे जाए और उसे कुछ भी ना दिखे, कोई भी बाल ना दिखे, तो उसे भी लगता है कि हाँ भाई बहुत अच्छे से वैक्सिंग हुई है मेरी, एक भी बाल नहीं छूटे हुए हैं, तो कस्टमर दोबारा रिटर्न आएगा। लेकिन अगर उसे आधे अधूरे बाल दिखने लगते हैं तो उसे लगता है कि सब छोड़ दिया है, कैसे किया है। तो आपको ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको परमानेंट कस्टमर बनाना है तो एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से आपको काम करना पड़ेगा पार्लर पे।
चूड़ी है ना आपके पास? हाँ? बोली चूड़ी है ना? वो थोड़ा ही है ना टूट गया है सब।
कितना आसान लग रहा है करने में, जितना दिख रहा है आसान करने में उतना ही आसान है।
तो चाची ले ले
आप लोग जब करोगे तो भी आपको आसान ही लगेगा।
टच कैसे ही होता है?
बस जो बोलते ना टिप्स बताया मैंने आप लोगों को,
दिख भी नहीं रहा।
कट कर।
उसे ध्यान में रखना है।
अरे नहीं वो आँख में जा रहा है ना इसलिए बोल
जान
तो देखिए अभी हैंड के जो सीधे पार्ट में जहाँ पे टैटू निकालते हैं बहुत से लोग ना, वहाँ पे जो हैंड
रही हूँ। अभी नहीं जाएगा।
जेली के जैसे।
होता है ना, वहाँ का जो हेयर्स होता है वो ना नीचे से पंजे की साइड से ना वो कोहनी की साइड में गया हुआ होता है डायरेक्शन हेयर
जेली नहीं मीठा लगेगा अभी। अगर मुँह में गया तो का का बनता है।
हम्म।
की। तो हमें ऐसे हैंड को मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद हमें पंजे से लेके कोहनी तक की डायरेक्शन में हमें लगाना है और उसके बाद में कोहनी के साइड से हमें इसे ज़ोर से अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है अपने पंजे की साइड में, क्योंकि इनके यहाँ के हेयर जो है वो उल्टी डायरेक्शन में होते हैं। तो अब हम जा रहे हैं आर्मपिट की वैक्सिंग करने। हैंड की वैक्सिंग हो चुकी है। तो सबसे पहले हमने टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन की है ताकि आर्मपिट में थोड़ा भी मॉइस्चर ना रहे और अच्छे से पसीना सूख जाए और क्लीन बोलते हैं ना अच्छे से जो वैक्सिंग है वो हो जाए। तो ध्यान रहे कि वैक्सिंग करने के टाइम कभी भी पसीना नहीं होना चाहिए या फिर पानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि वैक्स और पसीना या पानी ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन होते हैं, इससे नहीं हो पाता है वैक्स बराबर। तो हमेशा पार्ट को अच्छे से सुखा के ही करना है वैक्स। और इनकी एज की बात करें तो ये है ट्वेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड और इनकी जो ग्रोथ है आर्मपिट की आर्मपिट की ग्रोथ है डेढ़ से दो महीने की ग्रोथ और ये हमेशा रेज़र यूज़ करती हैं, कभी भी वैक्सिंग जल्दी नहीं करवाती हैं, इसलिए इनके जो बाल है वो बहुत ज़्यादा हार्ड है।
तो फुल हैंड करना था तो हमने इनके आर्मपिट की वैक्सिंग कर दी है। आर्मपिट की वैक्सिंग करने से जो बाल होते हैं वो ग्रोथ बहुत लेट आते हैं। बहुत से लोगों को लगता है कि बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो वैक्स होता है वो जड़ से बालों को निकाल देता है और जो रेज़र होता है वो काट के निकालता है। तो उससे हो सकता है कि बाल मोटे हो जाए या फिर बड़े जल्दी आ हो जाते हैं, लेकिन वैक्सिंग में ये प्रॉब्लम नहीं आती है। तो ये पूरा हो चुका है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके आर्मपिट की जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा लेट आए तो आप लोग रीका वैक्स यूज़ कर सकते हैं। रीका का वाइट चॉकलेट वैक्स भी बहुत अच्छा है, उससे जो ग्रोथ होती है बहुत काफ़ी हद तक कम हो जाती है और बहुत लेट आती है। तो आर्मपिट की भी वैक्सिंग पूरी हो चुकी है और हम इसे अच्छे से क्लीन करेंगे गीले स्पॉन्ज की हेल्प से। देन उसके बाद में हम एक और स्ट्रीजेंट लोशन लगा देंगे ताकि इनको इचिंग ना हो। तो thank you so much guys video को देखने के लिए। Bye bye.